एस्ट्रो लवर्स जोतिश सूत्र को सब्सक्राइब कीजिए और साथ ही बेल आइकॉन दबाईए हमारे लेटिस्ट वीडियो के अपडेट्स पाने के लिए इसमें आपको विवाह में आने वाली बाधाये दूर करने के कुछ उपाय बताऊंगा इसमें सबसे पहला उपाय है जिस कन्या के विवाह में बार बार बाधाय आती है बार बार तै होकर उसके विवाह निलंबित हो जाते है उन्हें प्रतियक सौंवार को शिवजी को दूद या फिर दूद मिश्रिट जल से अभिषेक करना चाहिए और अभिश्यक करते समय ओम सोमेश्वराय नमह इस मंद्र का जाब करना चाहिए ऐसा करने से उसकी विवाह में आने वाली बादाए दूर हो जाएगी और शिग्रही उसकी मनो कामना पुर्ण हो जाएगी जिन लोगों के विवाह में देरी होती है उन्हें शिव पारवती की पूजा करनी चाहिए शिव पारवती की पूजा से भी विवाह में आने वाली बादाए दूर हो जाती है शीव जी को बिल्व पत्र, बिल्व के फल इत्यादी से पूजा करके नैवेद्य चड़ाए, इससे आपकी मनो कामना शिग्रही पुर्ण हो जाएगी तिसरा उपाय है, विवाह योग या युवक या युवती, हर गुरुवार को अपने नहाने के जल में एक चुटकी पिसी हुई हल्दी डाल दे और फिर इस हल्दी मिश्रित जल से हर गुरुवार को नान करे ऐसा करने से उनकी इच्छा जल्दी ही पुरी हो जाएगी और उनके विवाह के योग शिग्रही बनने लगेगे चोथा उपाय है जिस युवक या युवती का विवाह नहीं हो रहा है उन्हें प्रत्यक गुरुवार को कुछ न कुछ पिली चीज दारन करनी चाहिए इससे उनके विवाह में आने वाली बादाये शिग्रही दूर हो जाएगी और उनकी मनोकामना पुर्ण हो जाएगी पाँचवा उपाय विवाह की इच्छा रखने वाले लोगों को प्रत्यक गुरुवार को शिवजी का अभिशेक करना चाहिए और उन्हें शुद्ध गाय के गी का दीपक अरपन करना चाहिए इसके बाद उनको नवध्य के रूप में मिठाई और इलाईची का जोड़ा अरपन करना चाहिए इससे उनके विवाह में आने वाली बादाये निसंदेह दूर हो जाएगी चटा उपाई विवाह की इच्छा रखने वाले व्यक्ति को गुरुवार के दिन केले के पेड़ को जलका सिंचन करना चाहिए उसके शमक्ष गाय के गी का दीपक जलाए उसके बाद ब्रहस्पति ग्रह के 108 नाम का उच्चारन करें इससे उनकी जीवन साथी की तलाश निसंदेह बहुत ही कम समय में पूरी हो जाएगी आईए जानते हैं साथ्वे उपाई के बारे में ब्रहस्पति ग्रह को सभी नव ग्रह में गुरु का स्थान दिया गया है इसकी उपासना से विवाह में आने वाली बादाय अपने आप ही समाप्त हो जाती है जिन लोगों का विवाह होने में बादा आती है उन्हें गुरु याने की गुरु ग्रह ब्रहस्पति ग्रह की उपासना करनी चाहिए उनका जाप या फिर उससे जुड़े हुए चीजों का अपने जीवन में उपयोग करना चाहिए आए जानते हैं आठवे उपाई के बारे में मित्रो गुरुवार का वृत धारन करने से विवाह में आने वाली जटिल से जटिल समस्या और बड़ी से बड़ी बादा भी दूर हो जाती है इसमें गुरुवार के दिन जातक को पीले वस्तर धारन करने होते हैं और ब्रहषपति ग्रह को पीले फूल, पीले फल, पीली सामागरी, हल्दी, इत्यादी चीजों से उनकी पूजा करनी होती है भोजन में भी इन लोगों को पीली चीजों का उपयोग करना चाहिए जैसे केला और पीले फल, चने की दाल इन सब सामाग्रियों का उपयोग भोजन में उनको करना चाहिए यदि संभव है तो ब्रहशपति ग्रह के किसी मंतर का जाप गुरुवार को वरत दारन करने के समय आप नियमित रूप से करते रहे इस तरह गुरुवार का वरत दारन करने से आपके विवाह में आने वाली सभी प्रकार की बादाय समाप्त हो जाएगी आए जानते हैं नवे उपाई के बारे में जिन व्यक्तियों की शादी मंगल दोश की वज़े से नहीं हो रही है उन्हें प्रत्यक मंगलवार के दिन चंडी का स्तोत्र और हर शनिवार के दिन सुन्दर कांड का पाट अवश्य करना चाहिए इससे उसके जीवन में शिग्रही विवाह के योग बन जाते हैं दर्शको जिस जातक का विवाह बहुत ज़्यादा उम्रण होने के बाद भी नहीं हुआ है उनके लिए यह उपाय बहुत ही कारगर साबित हुआ है इस उपाय में उनको शुक्रवार की रात आठ चुवारे लेकर उसे पाने में उबाल लेने है और इस उबाले हुए चुवारे को जल के साथ ही अपने विष्टर के पास सोने के समय पर अपने सिरहाने रख देने है दूसरे दिन उठकर इस चुवारे को ऐसे ही बहते हुए जल में छोड़ देने है लगातार साथ गुरुवार तक इसे दोहराने से बहुत लंबे समय से आपके जिवन में आने वाले बादाये समाप्त हो जाएगी और आपके विवाह के योग बहुत ही शिग्र बन जाएगे आईए आगे बढ़ते हैं अगले उपाई की और जिन जोडे को प्रेम विवाह करने में ज्यादा बादा आती है उनको ये विशेश रूप से लाबदाई साबित हुए है ऐसे जोडे को किसी भी शुकल पक्ष के प्रथम गुरुवार के दिन इस उपाई को शुरू करना है शुकल पक्ष के प्रथम गुरुवार के दिन उनको लक्ष्मी नारायन की फोटो या फिर लक्ष्मी नारायन की मूर्ति के समक्ष बैट कर ओम लक्ष्मी नारायनाय नमह इस मंत्र का जाब करना है ध्यान रहे इस मंत्र का जाब उन्हें स्पटिक की माला के उपर करना है और स्पटिक की माला के उपर इन्हें इस मंत्र का तीन माला जाब करना है शुकलपक्ष के गुरुवार के दिन इसे शुरू करके लगातार आने वाले तीन महिने तक प्रत्यक गुरुवार को इसे दोहराना है और इस दोहरान उन्हें प्रत्यक गुरुवार के दिन लक्षमी नारायन के मंदिर में परसाद भी चड़ाना है ऐसा करने से इस जोड़े के विवाह में आने वाली बाधाये समाप्त हो जाएगी और शिग्रही उनका प्रेम विवाह हो जाएगा आईए आगे बढ़ते हैं अगले उपाय की और ऐसी युवतिया जिनके विवाह में ज्यादा विलंब होता है और उनकी विवाह की बाते बार बार निलंबित रह जाती है उन्हें संकष्टी के दिन भगवान गणेश की उपासना करनी चाहिए और उन्हें नैवध्य के रूप में माल पुवे चड़ाने चाहिए ऐसा करने से उनके विवाह के योग जल्द ही प्रबल हो जाएगे ऐसे युवक जिनके विवाह में ज्यादा समय लग रहा है उन्हें संकष्टी के दिन भगवान गणेश की उपासना करके उन्हें पिली मिठाई नवेद्य के रूप में अरपन करनी चाहिए इससे ऐसे युवकों के विवाह भी शिगरही हो जाएगे तो दर्शकों ये थे विवाह में आने वाली बादा समाप्त करने के कुछ विशेश उपाई अब देखिए इंडिया के बेस्ट एस्ट्रोलोजी एक्सपर्ट पूरे वीडियोस देखने के लिए गूगल प्ले स्टोर पर डाउन्लोड करें अस्ट्रोलोजी टीवी एप, Amazon FireStick पर डाउन्लोड करें अस्ट्रोलोजी टीवी एप, Airtail DTH पे सब्सक्राइब करें अस्ट्रोवाणी चैनल, Dish TV और D2H पे सब्सक्राइब करें जोतिश दुनिया